आप जब भी अपने होम गार्डन के लिए सब्जियों वाले पौधों के बीज से जो पौधे तैयार करते हैं तो कई बार क्या होता है, कुछ पौधे उग जाते हैं, कुछ पौधे नहीं उगते। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसा क्यों होता है और इस चीज़ से आपको कैसे मतलब इसे आ, सही करना है ताकि आपके जो पौधे हैं वो सही समय पर तैयार हों। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं, जैसे हमने टमाटर, बैगन, ब्रोकली, मिर्च, शिमला मिर्च और गोभी, पत्ता गोभी और यहाँ पर चुकंदर, इन सब के बीज एक साथ एक ही डेट में लगाए थे। और आप देख रहे हैं यहाँ पर चुकंदर के बीज उग गए हैं, कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, कैप्सिकम के बीज नहीं उगे हैं, अभी बिल्कुल बीज उगना शुरू हुए हैं। देखिए तो लगभग आज नौवां दिन है, आठ दिन हो गए हैं और कुछ बीज बहुत जल्दी उग जाते हैं। जैसे आप देख रहे हैं ब्रोकली के पौधे तो बहुत बड़े हो गए हैं, लेकिन मिर्च के जो पौधे हैं अभी उग ही रहे हैं। यहाँ पर देखिए एक पौधा ये बिल्कुल निकल ही रहा है, एक बीज यहाँ से जो है जर्मिनेट हो रहा है। तो ये डिपेंड करता है पौधे पर, मतलब कि जैसे आप टमाटर का लगा रहे हैं पौधा या फिर ब्रोकली का लगा रहे हैं, हर एक बीज का जर्मिनेशन टाइम होता है। एवरेज जर्मिनेशन टाइम सात से लेके 21 दिन तक का हो सकता है। ये आप जब आ, सीड खरीदेंगे तो आपको वहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि कितने दिन में ये जर्मिनेट होगा। उसके हिसाब से ही आप इनको रखिए और देखिए कि इसका मैक्सिमम जर्मिनेशन टाइम कितना है। उन दिनों तक आपको इसमें प्रॉपर मॉइस्चर मेंटेन करके रखना है। जैसे मेरे आप देख रहे हैं इस seedlingtrays में जो भी सेल हैं, इनमें देखिए कैविटी जो बनी हुई है, इनमें प्रॉपर मॉइस्चर है, ताकि ये बीज जो आज मुझे दिख रहे हैं नौ दिन में, ये अभी सात दिन आठ दिन तक बिल्कुल भी नहीं दिख रहे थे। अगर मैं सोचता कि बीज जर्मिनेट नहीं हो रहे और इसे हटा देता तो शायद मेरे पूरे बीज ही ख़राब हो जाते और मेरी मेहनत ख़राब हो जाती। यहाँ भी आप देखिए, यहाँ से मिर्च का भी पौधा निकल रहा है, यहाँ से, यहाँ से, सब जगह से निकल रहा है। तो सारे बीज जर्मिनेट हो गए हैं। तो हमेशा ध्यान रखिए, हर एक बीज का जर्मिनेशन टाइम अलग होता है, जर्मिनेशन टेम्परेचर अलग होता है। कई बार क्या होता है, जब हम इसे ज़्यादा डेप्थ में लगा देते हैं, मतलब ज़्यादा गहराई में लगा देते हैं, तब भी बीज जो है देर से बाहर निकलता है। तो ये कुछ ऐसे कारण थे जिससे हमारे जो बीज हैं वो अलग-अलग समय पर उगते हैं और पौधे अलग-अलग स्पीड से बढ़ते हैं और पौधे बनते हैं। जब ये पौधे बड़े हो जाएं, लगभग चार से पाँच इंच के इतने बड़े हो जाएं, जैसे ये मिर्च के पौधे हैं, तो आप इन्हें बड़े ग्रो बैग में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और फिर यहाँ से ये बड़ा होगा और बहुत जल्दी आपको हार्वेस्टिंग भी मिलेगी। तो बीज से पौधे बनाते समय इन बातों का ध्यान रखें, आप भी अपने घर पर बहुत अच्छे पौधे तैयार कर लेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी तरह की और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।